दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि चांद की अंधेरी रात बीत चुकी है और चांद पर सूरज निकल चुका है। अब लोगों की मन में सवाल उठने लगा है कि क्या चंद्रयान तीन जाग चुका है, क्योंकि हमारी ISRO के वैज्ञानिकों ने दो सितंबर के दिन इसके प्रज्ञान रोवर को और चार सितंबर के दिन विक्रम लैंडर को गहरी नींद में सुला दिया था। ISRO के वैज्ञानिकों ने बताया था कि बाईस सितंबर के दिन चंद्रयान तीन का विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर जागेगा और चांद पर अपने एक्सपेरिमेंट करेगा। लेकिन जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि बाईस सितंबर आ चुका है, लेकिन प्रज्ञान रोवर और विक्रम लैंडर अभी तक क्यों नहीं जागा है? इस सवाल का जवाब जानने के लिए वीडियो के अंत तक अवश्य बने रहे। ISRO के वैज्ञानिकों ने चंद्रयान तीन के विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर को इस तरीके से पाक किया था कि जैसे चांद पर सुबह हो और सूरज की किरण चांद की धरती पर पड़े तो प्रज्ञान रोवर और विक्रम लैंडर के सोलर पैनल पर रोशनी पड़ सके, जिससे कि दोबारा चार्ज हो जाए और फिर से अपने एक्सपेरिमेंट को पूरा करें। विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर की बैटरी को चार्ज होने में कम से कम तीन दिन का समय लगता है। आप सोच रहे होंगे कि बाईस सितंबर के दिन चांद पर सूरज उगा है तो लगभग पच्चीस सितंबर तक उसकी बैटरी फुल चार्ज हो जाएगी और उसके बाद ही यह अपनी गहरी नींद से जाग जाएगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसके लिए आपको बता दें कि चांद के दक्षिणी ध्रुव पर उन्नीस सितंबर के दिन ही सूरज निकल चुका था और अब चांद पर सूरज को निकले करीब तीन दिन हो चुके हैं और अब तक चंद्रयान तीन के विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर की बैटरी पूरे तरीके से चार्ज हो चुकी है। विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर की बैटरी चार्ज होने के बाद बारी आती है वैज्ञानिकों को विक्रम लैंडर तक रेडियो सिग्नल भेजने की। विक्रम लैंडर को स्लीप मोड में डालने से पहले ISRO के वैज्ञानिकों ने पहले प्रज्ञान रोवर को स्लीप मोड में डाला था, क्योंकि जब isro chandrayaan तीन से संपर्क करता है तो सबसे पहले वह चांद के ऑर्बिट में घूम रहे चंद्रयान दो के ऑर्बिटर को सिग्नल भेजता है। उसके बाद आर्बिटर धरती से सिग्नल को रिसीव करके विक्रम लैंडर के पास भेजता है तथा इसके रिसीवर को चालू रखा गया था। उसके बाद वैज्ञानिकों के द्वारा रिसीवर को रेडियो सिग्नल भेजा जाएगा। उसके बाद धरती से भेजे गए रेडियो सिग्नल को रिसीव करके वह जाग जाएगा। उसके बाद प्रज्ञान रोवर को भी जगा दिया जाएगा। आपको बता दें कि चंद्रयान तीन चांद पर ढेर सारे तत्वों की खोज कर ली थी। प्रज्ञान रोवर ने चांद पर लेजर डिटेक्शन के द्वारा ऑक्सीजन की खोज कर ली थी, लेकिन हाइड्रोजन की खोज कर पाना बाकी था। जैसा कि आपको मालूम होगा कि पानी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना होता है। अगर चांद की धरती पर हाइड्रोजन की खोज हो जाती है तो चांद पर पानी पाए जाने की पुष्टि की जा सकती है। हमारे चंद्रयान तीन का प्रमुख मकसद चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करके पानी की खोज करना था। आज के दिन वैज्ञानिकों के द्वारा विक्रम लैंडर के पास रेडियो सिग्नल को भेजा जाएगा, क्योंकि अब चंद्रयान तीन के विक्रम लैंडर की बैटरी पूरी तरह से चार्ज हो चुकी है।
और चांद पर सूरज को निकले लगभग तीन दिन हो चुके हैं। वैज्ञानिक विक्रम लैंडर को जगाने के लिए सही मौके का इंतजार कर रहे हैं। इस बार प्रज्ञान रोवर और विक्रम लैंडर पाँच सौ मीटर की दूरी तक जाकर चांद की अलग अलग जगह का डाटा इकट्ठा करके वैज्ञानिकों तक जानकारी भेजेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि जब उनकी बैटरी पूरी तरह से चार्ज हो चुकी है तो उन्हें अब जाग जाना चाहिए, लेकिन अभी तक वह चंद्रयान तीन क्यों नहीं जागा है। इसके लिए आपको बता दें कि आज के दिन चंद्रयान तीन को जगाने के लिए वैज्ञानिकों के द्वारा कमान दी जाएगी, लेकिन अभी तक कोई भी सिग्नल नहीं भेजा गया है, इसलिए अभी भी चंद्रयान तीन का विक्रम सो रहा है। भारत के सभी लोगों में डर का माहौल है कि चंद्रयान तीन आज के दिन जागेगा या फिर नहीं, क्योंकि जब तक वैज्ञानिकों के द्वारा चंद्रयान तीन से संबंधित कोई भी जानकारी नहीं दी जाती है तब तक हमें सही जानकारी मालूम नहीं चलेगी कि हमारे चंद्रयान तीन का विक्रम लैंडर अभी भी सही सलामत बचा हुआ है या फिर चांद पर कड़ाके की ठंड में नष्ट हो चुका है। जैसा कि आपको मालूम होगा कि बाईस सितंबर का दिन बीता जा रहा है और अभी तक चंद्रयान तीन के बारे में कोई भी जानकारी नहीं मिली है। चंद्रयान तीन के दोबारा से जागने के लिए इस समय आपकी काफी ज्यादा दुआओं की जरूरत है, इसलिए कमेंट बॉक्स में चंद्रयान तीन के जागने की दुआएं करते रहे। इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और अपने मित्रों तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके, और अपने इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।